मैं Deepa Khurana आपका स्वागत करती हूँ ghar ka khana में। आज हम बनाएंगे quick and easy sweet dish bread rasmalai. इसके लिए हमें चाहिए एक लीटर दूध, पांच स्लाइस ब्रेड के, आप इसमें वाइट ब्रेड का ही यूज करें, आठ से दस काजू बारीक कटे हुए, आठ से दस पिस्ता बारीक कटे हुए, आठ से दस बादाम पतला कटा हुआ, सौ ग्राम शक्कर, दो पिंच केसर और इलायची पाउडर। तो अब हम रसमलाई बनाना शुरू करेंगे। गैस ऑन करेंगे, पैन लेंगे, दूध डालेंगे, दूध को उबलने देंगे। हमारा दूध उबल चुका है। अब हम गैस को स्लो कर देंगे और इसे तब तक उबालेंगे जब तक ये अपनी क्वांटिटी से आधा ना हो जाए। जैसे ये एक लीटर दूध है, जब तक ये आधा लीटर दूध ना हो जाए तब तक हम इसे लो फ्लेम में उबालेंगे। दूध को बीच बीच में चलाते रहेंगे। हमारा दूध एक लीटर से उबल के आधा लीटर हो चुका है। अब हम इसमें इलायची पाउडर डालेंगे, एक पिंच इलायची पाउडर, शक्कर डालेंगे, हमने सौ ग्राम शक्कर ली है। काजू डाल देंगे, आधा बादाम डालेंगे, आधा गार्निशिंग के लिए रख देंगे, आधा पिस्ता डालेंगे, केसर डालेंगे, मिला लेंगे। अभी अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब हम इस दूध को लो फ्लेम में तब तक उबालेंगे जब तक एक लीटर दूध ढाई सौ ग्राम नहीं हो जाता। हमारा एक लीटर दूध सूख कर ढाई सौ ग्राम के करीब हो गया है। ये देखिए हमारी मलाई तैयार है। मलाई ठंडी होने के बाद और गाढ़ी हो जाएगी। अब हम गैस को बंद करेंगे और मलाई को ठंडा होने देंगे। जब तक हमारी मलाई ठंडी हो रही है तब तक हम ब्रेड को कट कर लेते हैं। मैंने स्टील का ग्लास लिया है, ब्रेड लेंगे, ग्लास को ब्रेड के बीचों बीच रखकर प्रेस कर लेंगे और इसे राउंड शेप में कट कर लेंगे इस तरीके से। इसी तरीके से सारी ब्रेड को हम राउंड शेप में कट कर लेंगे।
सारी ब्रेड को हमने राउंड शेप में कट कर लिया है। ये बची हुई ब्रेड से आप ब्रेड क्रम्ब बना सकते हैं। हमारी मलाई ठंडी हो चुकी है। अब हम ब्रेड को मलाई के अंदर डालेंगे। इसे हल्के हाथों से मिलाएंगे ताकि हमारी ब्रेड टूटे नहीं। आप चाहे तो ब्रेड को मलाई के अंदर दो से चार मिनट तक रखकर सर्व करें ताकि मलाई ब्रेड में अच्छी तरीके से ऑब्जर्व हो जाए। अब हम इसे सर्व करेंगे। अब हम इसे गार्निश करेंगे। बादाम डालेंगे, पिस्ता डालेंगे, केसर डालेंगे। तो तैयार है हमारी Bread Rasmalai. आप इसे किसी भी ओकेशन में बना के सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करो, शेयर करो और Subscribe करो। Thank you.